राइपे में 7 दश्मलब 7 दीवरता का उकम चार मरें, ताइवान के पूर्वी तटपर वुद्वार को 7 दश्मलब 7 दीवरता का भीशन उकम पाया आप दीख रही है दखबरदार न्यूस, ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाद है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब दो खबलदार हाला के सुनामी की चेताबनी कम कर दी गई है लेकिन इस खटना में चार लोग मारे गए और पचास लोग खायर हुए है इसलिए जिक कई इमारतल शतीक रस्तों गई हैं और ट्रेन एवं औरान सेवाएं भी निलंबित कर दी गई है भुकम संधाई और चीन के दक्षणी पूर्वी तक के कई प्रांतों और दक्षणी जापान में भी महसूस किया गया टाइवान प्रशान्त रिंग ऑफायर के साथ इस्तित है जो प्रशान्त महसाजर को घेरने वाली भुकम पियर दोशों की रेखा है जहां दुनिया के अधिकान शिभुकम पाते हैं टाइवान में भुकम प्लाइब चार की मौत साथ घायर ताइवान में धीशन भूकम से कम चार लोगों की मौत हो गई है और लगबक साथ लोग भायल हो गई है शहर के चारों और ही बहाडियों से सुबह सुबह पैदर याद्रा पर निकले साथ लोगों की समूह में से तीन लोगों की पथरों से कुचल कर मौत हो गई ताइवान में भूकम लाइव में बता दें आपको जहां 26 इमारते इढ़े गई हैं और लगबग 20 लोग पस गए हैं ताइवान में भूकम का केंद्र हुलियन में कम से कम 26 इमारते इढ़े गई जिनमें से आधी से दिक इमारते इढ़े गई करीब 20 लोग वहां फसे हुए हैं और बचाव अभिहान जारी है पहाडी हुलियन छेतर में चट्टाने गिरने से 4 लोगों की मौत हो गई जिनमें से 1 की दबकर मौत हो गई है टाइवान में भूकम प्लाइव 4 की मौत कई घायल पाइवान की अगनी शमन एजनसी ने कहा कि भूकम के कारण कम से कम चार लोगों की मौत हो गई है जब कि 50 से अधिक लोग खायल हो गए है जापान द्वारा सुनामी की चेतावनी हटाए जाने के पाया तो जापान में नहा हवाय एड़े पर परिचालन पिर से शुरू हो गया जापान मौसम विज्ञान एजनसी जिसने शुरू में ओकिनावा के दक्षडी धूई शेकर में 3 मीटर अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉलियूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट था मांटेन केफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियर्बाइ सुहागी बाइपार